तो बच्चों, ये है एक compass. अब हम जानते हैं इसके डिफरेंट पार्ट्स के बारे में। सबसे पहले बच्चों ये देखो, ये है इस compass की needle. इस needle को हम पेपर में जहाँ पे भी प्लेस करते हैं, जहाँ पे भी रखते हैं circle बनाने के लिए, वही हो जाता है हमारे circle का सेंटर। ठीक है? और जो दूसरा पार्ट है हमारे compass का, वो है ये pencil holder. बच्चों, यहाँ पे हम अपनी पेंसिल इंसर्ट करते हैं और ध्यान रखते हैं कि ये पेंसिल बिल्कुल भी लूज ना हो, बिल्कुल भी ढीली ना हो। तीसरा पार्ट है हमारे compass का Compass holder. इस Compass holder को बच्चों हम पकड़ते हैं अपनी थंब और अपनी इंडेक्स फिंगर की हेल्प से। और जब हम compass को रखते हैं पेपर पर इस तरह, तो प्रेशर हम लगाते हैं इसकी needle वाले लेग पर, ना कि पेंसिल वाले लेग पर। ठीक है बच्चों? अब circle बनाने के लिए ये भी इम्पॉर्टेंट है कि हमें circle कितना बड़ा बनाना है। वो पता लगता है बच्चों इस गैप से। जितना इस इस needle एंड इस पेंसिल के बीच में गैप होगा, वही होगी हमारी Radius. बच्चों, चलो हम एक circle बनाते हैं थ्री सेंटीमीटर का। तो उसके लिए हमें ध्यान रखना है कि इस needle और इस पेंसिल के बीच का गैप हो थ्री सेंटीमीटर। इस रूलर की हेल्प से हम अब इसका गैप रखेंगे थ्री सेंटीमीटर। तो देखो बच्चों, क्या ये आपको थ्री सेंटीमीटर गैप नजर आ रहा है? चलो बच्चों, अब हम बनाते हैं इस compass की हेल्प से एक circle. तो बच्चों, ये देखो, इस compass की हेल्प से हमने बनाया है एक circle. तो बच्चों, क्या आपने ध्यान दिया कि इसकी Radius थी थ्री सेंटीमीटर? तो चलो अब बच्चों हम बनाते हैं एक फोर सेंटीमीटर का circle. तो अब हमें इसका गैप कितना रखना है? फोर सेंटीमीटर्स। ठीक है बच्चों? तो बच्चों अब देखो, अब हमने बनाया है एक circle जिसकी Radius है Four centimetre.
तो बच्चों, आपने देखा जब हमने circle बनाने के लिए अपनी Radius ज़्यादा ली तो हमारे circle का साइज़ इंक्रीज़ हो गया, हमारे circle का साइज़ बड़ा बना, है ना। तो अगर हम Radius की वैल्यू ज़्यादा लेंगे तो हमारे circle का साइज़ भी बड़ा बनेगा। पर बच्चों, अगर हम अपने circle का साइज़ छोटा रखना चाहते हैं तो हम उसकी Radius लेंगे कम। ठीक है बच्चों। तो बच्चों, आपने यहाँ पर सीखा कि जैसे ही हमारी circle की Radius बढ़ती है वैसे ही हमारे circle का साइज़ भी बढ़ता जाता है। चलो बच्चों, अब हम करते हैं एक छोटा सा क्वेश्चन। देखो बच्चों, यहाँ पे हैं दो गोट्स और दोनों गोट्स बंधी हुई हैं सेम पोल से, और क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कौन सी बकरी ज़्यादा घास खा पाएगी। तो बच्चों, क्या तुमने ध्यान दिया कि यहाँ पर जिस रस्सी से ये दोनों बकरी बंधी हैं वो रस्सी है हमारी Radius. और हमने अभी सीखा था कि जैसे जैसे हमारी Radius बढ़ती जाती है वैसे ही हमारे circle का साइज़ भी बढ़ता जाता है। तो चलो बच्चों, हम पता लगाते हैं कि कौन सी बकरी ज़्यादा घास खाएगी। चलो बच्चों, अब हम करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। सबसे पहले हम बनाते हैं लाली की रस्सी और यही हो जाएगी हमारी Radius. और बनाते हैं हम काली की रस्सी और ये भी हो जाएगी Radius. तो बच्चों, जितनी बड़ी हमारी लाली की रस्सी थी वो हो गई हमारी Radius. और अब हम बनाएंगे इसी Radius का एक circle और पता लगाएंगे कि लाली कितनी घास खा पाएगी। तो बच्चों, लाली सिर्फ इस circle के अंदर की ही घास खा पाएगी क्योंकि वो इसके बाहर जा ही नहीं सकती। लेकिन काली, काली इस बड़े circle में वाली घास खा पाएगी, जितनी भी घास इस बड़े circle अंदर आती है। तो बताओ बच्चों, किसने खाई ज़्यादा घास?